गाइस, जैसे अगर मैं आपके सामने कोई सेंटेंसेस बोलता हूँ, मैंने दरवाजे पर जाकर इनविटेशन कार्ड को हैंड आउट किया। हैंड आउट यहाँ पर एक Phrasal verb है, इसका मतलब क्या होता है? आज शाम को चलो गेट टुगेदर होते हैं। गेट टुगेदर का क्या मतलब होता है? हॉकर से मैंने पानी की एक बोतल खरीदी। हॉकर का क्या मतलब होता है? ड्राइविंग स्टार्ट करने से पहले बकल अप कर लो। बकल अप का क्या मतलब होता है? तो यस गाइस, आज के इस वीडियो में आप इसी तरह के बहुत सारे इंग्लिश वर्ड सीखेंगे, कुछ Phrasal verbs भी होंगे इसमें। तो चलिए गाइस, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले हमारा सेंटेंस है a thief barged through the crowd of people. यहाँ पर बार्ज सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है तेज़ी से किसी जगह पर जाना, तेज़ी से कहीं जाना, ऐसे सेंस में इसको बोल सकते हैं। क्राउड ऑफ पीपल का मतलब होगा लोगों की भीड़। तो यहाँ पर सिंपली ये बोला जा रहा है कि लोगों की भीड़ से होकर एक चोर तेज़ी से गुजरा या फिर तेज़ी से गया। A thief barged through the crowd of people. Next हमारा सेंटेंस है I am sorry to barge in like this but it is very urgent. Barge in यहाँ पर एक Phrasal verb है, इसका मतलब होता है किसी को बीच में टोकना। जैसे दो लोग या फिर थोड़े ज़्यादा लोग आपस में बातें कर रहे हैं, आप उनके पास जाकर उनको टोक देते हो, उनको इंटरप्ट कर देते हो या फिर उनके बीच में बाधा डाल देते हो, तो वहाँ पर बार्ज इन का यूज़ हो सकता है। तो यहाँ पर भी यही बोला जा रहा है I am sorry to barge in like this, मतलब आपके बीच में बाधा डालने के लिए ऐसे मुझे माफ़ करें, आपको ऐसे बीच में टोकने के लिए मुझे माफ़ करें, but it is very urgent, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है please buckle up before you start driving. यहाँ पर बकल अप सिंपल एक Phrasal verb है, इसका मतलब होता है किसी सीट बेल्ट को बांधना या फिर अपने आप को सीट बेल्ट के अंदर टाइट कर देना, ऐसे सेंस में बोल सकते हैं। तो यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि कृपया ड्राइविंग स्टार्ट करने से पहले या फिर कृपया कार चलाने से पहले अपनी सीट बेल्ट को बांध लो। Please buckle up before you start driving. Next हमारा सेंटेंस है let's get together this evening. मतलब गेट टुगेदर यहाँ पर एक Phrasal verb है, तो इसका मतलब ये होता है कि किसी से मिलना। तो यहाँ पर आप किसी से ऐसा कह रहे हो चलो आज शाम को मिलते हैं, let's get together this evening. Next हमारा सेंटेंस है my roses grew up this summer. यहाँ पर ग्रो अप सिंपल ये Phrasal verb है, इसका मतलब होता है बड़े हो जाना या फिर बड़े होकर और ज़्यादा ग्रो हो जाना या फिर पैदा हो जाना, ऐसे सेंस में भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो मेरे गुलाब के फूल हैं वो इस समर में या फिर इस गर्मियों में बड़े हो गए। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है he always gets away with cheating in maths test. यहाँ पर गेट अवे विद समथिंग एक Phrasal verb है, इसका मतलब होता है कि कुछ करना बिना किसी के नोटिस किए हुए या फिर बिना किसी की सज़ा दिए हुए। मतलब आपने कुछ किया और दूसरे पर्सन ने या फिर किसी ने भी उसको नोटिस नहीं किया, उस पर ध्यान नहीं दिया। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि वह अपने मैथ्स के टेस्ट में हमेशा चीटिंग करती है और किसी के द्वारा पकड़ी भी नहीं जाती या फिर कोई नोटिस भी नहीं करता उसे कि उसने चीटिंग की है।
नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है don't gaze at girls like this otherwise will be beaten. यहाँ पर गेज सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है कि बहुत लंबे समय तक किसी चीज़ को देखते रहना या फिर बहुत लंबे समय तक किसी पर्सन को देखना, टकटकी लगाकर किसी को देखना, बहुत ही मतलब घूरना अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर ही बोला जाए लड़कियों को टकटकी लगाकर घूरो मत, नहीं तो हम किसी के द्वारा पीटे जाएंगे। Don't gaze at girls like this otherwise will be beaten. Next sentence है हमारा he has been arrested for extorting money from an old lady. यहाँ पर एक्सटॉर्ट सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है कि फोर्सफुली या फिर ज़बरदस्ती किसी से धमकी देकर पैसे लेना या फिर किसी को धमकी देकर कुछ लेना फोर्सफुली। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि वो अरेस्ट कर लिया गया है किस चीज़ के लिए, एक बूढ़ी लेडी से, एक बूढ़ी औरत से धमकी देकर पैसे लेने के लिए या फिर ज़बरदस्ती पैसे लेने के लिए। He has been arrested for extorting money from an old lady. अगला सेंटेंस है we handed out the invitation cards at the door. यहाँ पर हैंड आउट सिंपल एक Phrasal verb है, इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ को लोगों के बीच में बांटना या फिर जैसे एक ही चीज़ है तो उसको लोगों के बीच में देना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि मैं घर पर जाकर, हर एक के घर पर जाकर इनविटेशन कार्ड्स को उनके हाथों में दिया या फिर बांटा। We handed out the invitation cards at the door. He worked as a street hawker selling tea. यहाँ पर हॉकर सिंपल एक नाउन है, इसको हम किसी पर्सन के लिए यूज़ कर सकते हैं। एक ऐसा पर्सन जो पैसा कमाने के लिए इधर उधर जाता है सामान को बेचने के लिए। जैसे कोई भी सामान है, जैसे रोड पर भी आपने बहुत बार देखे होंगे कि लोग मतलब कुछ भी सामान बेचने के लिए इधर उधर घूमते रहते हैं, जैसे पानी की बॉटल, कोई चिप्स बेचते रहते हैं। तो ऐसे सामान बेचने वाले इंसान को हॉकर बोल सकते हैं। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि उसने चाय बेची, मतलब रोड पर इधर उधर जाकर वो चाय बेचा करता था, तो उसने ऐसा काम भी किया। He worked as a street hawker selling tea. अगला हमारा सेंटेंस है I have to hand in my essay by Friday. यहाँ पर हैंड इन सिंपल एक Phrasal verb है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को सबमिट करना, किसी चीज़ को प्रस्तुत करना या फिर किसी चीज़ को किसी के सामने जमा करना। तो यहाँ पर सिंपल ये बोला जा रहा है कि मुझे अपने एसे को फ्राइडे तक, मतलब शुक्रवार तक जमा करना है या फिर किसी के सामने, अपने टीचर के सामने प्रस्तुत करना है। I have to hand in my essay by Friday. अगला हमारा सेंटेंस है she has been a stalwart for me. यहाँ पर स्टॉलवर्ट सिंपल एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कोई पर्सन है जो लॉयल है या फिर कोई पर्सन है जो अच्छा खासा वफादार है या फिर जिस पर अच्छे से भरोसा किया जा सकता है, ऐसे पर्सन को बोल सकते हैं कि वो स्टॉलवर्ट है। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि वो लड़की मेरे लिए बहुत ज़्यादा लॉयल है या फिर बहुत ज़्यादा वफादार रही है, मतलब मैं उस पर आसानी से भरोसा कर सकता हूँ। She has been a stalwart for me.
नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है he saved me putting his life on the line. यहाँ पर put life on the line simply एक इडियम है, इसका मतलब होता है अपनी जान खतरे में डाल देना या फिर किसी चीज़ के लिए रिस्क ले लेना। तो यहाँ पर ही बोला जा रहा है कि उसने अपनी जान को खतरे में डालकर मुझे बचाया। He saved me putting his life on the line. अगला सेंटेंस है हमारा my sister got back at me for stealing shoes. यहाँ पर get back at somebody simply एक phrasal verb है, इसका मतलब होता है किसी से बदला लेना या फिर किसी को पलट कर जवाब देना, ऐसे सेंस में भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल ये बोला जा रहा है कि मेरे सिस्टर ने जूतों की चोरी के लिए मुझसे बदला लिया। My sister got back at me for stealing shoes. Next हमारा सेंटेंस है she was wearing a brief skirt. यहाँ पर ब्रीफ सिंपली एक नाउन है, इसका मतलब होता है कुछ है जो संक्षिप्त है, मतलब कुछ है जो शॉर्ट है, मतलब छोटा है, ऐसे सेंस में बोल सकते हैं। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है उसने एक छोटी स्कर्ट पहनी हुई थी। She was wearing a brief skirt. अगला सेंटेंस है हमारा please go ahead and tell me your perception of this video. यहाँ पर गो अहेड सिंपली एक phrasal verb है, इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ को शुरू करना या फिर कुछ आगे बढ़ना। और यहाँ पर परसेप्शन एक नाउन है, इसका मतलब होता है किसी पर्सन की किसी चीज़ को लेकर राय या फिर किसी चीज़ को लेकर किसी पर्सन का दृष्टिकोण। तो यहाँ पर सिंपली मैं आपसे ऐसा पूछ रहा हूँ कि कृपया आगे बढ़िए और मुझे बताइए इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है या फिर आपका क्या दृष्टिकोण है। Please go ahead and tell me your perception of this video. Next sentence है हमारा please give me a brief detail on this matter. यहाँ पर ब्रीफ वर्ड को एक नाउन के रूप में यूज़ किया जा रहा है, तो सिंपल इसका मतलब होगा कि कम शब्दों में। तो यहाँ पर इसका मतलब ये होगा कि कृपया इस मामले के बारे में मुझे कम शब्दों में जानकारी दो। Please give me a brief detail on this matter. अगला सेंटेंस है हमारा I finally got back into watching web series. यहाँ पर get back into something simple एक phrasal verb है, इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ में रुचि लेना शुरू कर देना, किसी चीज़ में इंटरेस्ट लेना शुरू कर देना। मैंने आखिरकार वेब सीरीज़ को देखने में रुचि लेनी शुरू कर दी या फिर इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया। I finally got back into watching web series. I am sorry to disillusion you. यहाँ पर डिसइल्यूजन सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी का भरोसा तोड़ देना या फिर किसी का विश्वास को भंग कर देना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि तुम्हारे विश्वास को तोड़ने के लिए या फिर तुम्हारे विश्वास को भंग करने के लिए मुझे माफ़ कर दो। I am so sorry to disillusion you. Next हमारा सेंटेंस है he went after his dream, he is a software engineer right now. यहाँ पर गो आफ्टर समथिंग सिंपली एक phrasal verb है, इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ को पाने के लिए उसका पीछा करना या फिर कुछ पाने की कोशिश करना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि उसने अपने ड्रीम का पीछा किया या फिर अपने सपने का पीछा किया।
अब वो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। He went after his dream. He is a software engineer right now. So that's it guys for this video. Guys अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट्स में 202 टाइप करके मुझे कमेंट करके बताइए। आपके जो भी डाउट्स हैं, आपके जो भी वर्ड्स हैं, आपके जो भी सेंटेंसेज हैं, उनको मुझे कमेंट करके बताइए। मैं अपनी वीडियोस में लेकर आपके डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video. I will catch in the next video. Take care.